नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 18 फरवरी सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। तीस साल से चली आ रही यमुना के पानी की योजना अब धरातल पर उतरने जा रही है। यमुना के पानी को हरियाणा अब राजस्थान को देगा। राजस्थान की पानी की जरूरतों को देखते हुए हरियाणा पड़ोसी का धर्म निभाएगा। दिल्ली में दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों के बीच केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत की मौजूदगी में समझौता हुआ। इस समझौते से राजस्थान के शेखावाटी के तीन जिलों में पानी के सप्लाई होगी। समझौते के बाद सीएम भजनलाल शर्मा ने कहा कि लंबे समय से अटकी हुई योजना अब धरातल पर उतरेगी। कांग्रेस सरकार ने इस योजना पर ध्यान नहीं दिया। इसकी वजह से प्रदेश के तीन जिलों में आम जनता को पीने के पानी से परेशान होना पड़ा। लंबे समय से चली आ रही इस मांग के पूरा होने पर सीएम भजनलाल शर्मा ने पहले तो हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर और केंद्रीय मंत्री को धन्यवाद दिया। उसके बाद पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार को जमकर घेरा। सीएम भजनलाल ने कहा कि यह लंबे समय से लंबित योजना थी जिस पर ध्यान नहीं दिया गया। राजस्थान की राजनीति जातीय समीकरण पर टिकी है। चारों दिशाओं में अलग अलग जातियों का प्रभाव है। अक्सर इन जातियों का दबदबा चुनाव में देखने को भी मिलता है। यही वजह है कि अब भाजपा आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर खास रणनीति के साथ आगे बढ़ रही है। विधानसभा चुनाव के बाद भले ही प्रदेश में भाजपा की सरकार बन गई हो, लेकिन अपेक्षा अनुरूप परिणाम नहीं आने से पार्टी शीर्ष नेतृत्व लोकसभा चुनाव में अलग प्लान के साथ उतरने जा रही है। दरअसल बीते विधानसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सभाओं के बावजूद अपेक्षाकृत परिणाम नहीं आने पर अब भाजपा आदिवासी नेताओं के जरिए आदिवासी वोटर्स को साधने की कवायद में जुट गई है। यही वजह है कि लंबे समय से हाशिए पर चल रहे आदिवासी नेता चुन्नीलाल गरासिया को राज्यसभा उम्मीदवार बनाया गया और फिर कांग्रेस के दिग्गज आदिवासी नेता व पूर्व मंत्री महेंद्रजीत सिंह मालवीय को पार्टी से जोड़ने की रणनीति बनाई गई है ताकि आदिवासी वोट बैंक को अपने पाले में किया जा सके। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने 10 साल तक मौसम की सटीक जानकारी देने वाले सैटेलाइट इनसेट थ्री डीएस को लॉन्च किया। इसे श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया। सैटेलाइट की लॉन्चिंग जीएसएलवी एम के सेकंड रॉकेट से हुई। ये 19 मिनट 13 सेकंड में सैंतीस हजार किलोमीटर ऊंचाई पर जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट यानी पृथ्वी की ऊपरी कक्षा में पहुंचा। इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ के मुताबिक 10 नवंबर 2023 से इनसेट थ्री डीएस के वाइब्रेशन टेस्ट शुरू हो गए थे। यह 6 चैनल इमेजर और 19 चैनल साउंडर के जरिए मौसम से जुड़ी जानकारी देगा। साथ ही सर्च और रेस्क्यू के लिए जमीनी डेटा और मैसेज रिले करेगा।
मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने नई दिल्ली में केंद्रीय कोयला एवं खान मंत्री प्रहलाद जोशी से मुलाकात की। दोनों नेताओं ने इस दौरान अधिकारियों के साथ बैठक कर राजस्थान में कोयले की निरंतर उपलब्धता सुनिश्चित करने और ऊर्जा की उपलब्धता बढ़ाने के लिए संयुक्त उपक्रम के माध्यम से सोलर तथा थर्मल पावर प्लांट विकसित करने पर चर्चा की। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने गत माह भी संबंधित केंद्रीय मंत्रियों के साथ बैठक कर राजस्थान में बिजली की निर्बाध आपूर्ति तथा कोयला आवश्यकताओं के बारे में अवगत करवाया था, जिसके बाद राजस्थान को मिलने वाले कोयले की मात्रा में वृद्धि हुई है। आने वाले गर्मी के मौसम में बिजली की मांग से संभावित वृद्धि को देखते हुए आगे भी पर्याप्त कोयला मिलता रहे, इस बारे में बैठक में चर्चा की गई। उदयपुर जिले में एक भीषण हादसा हो गया। इस हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई, जबकि पांच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। बेकरिया थाना क्षेत्र में रात्रि जागरण के बाद घर लौट रहे युवकों की बाइक की आमने सामने भिड़ंत हो गई। थानाधिकारी प्रभु सिंह चुंडावत ने बताया कि देवला, काली डूंगरी, रुजिया खुणा देवरे से रात्रि जागरण के बाद युवक बाइक से घर लौट रहे थे। भूतवड़ के नाडियाफला सिंगल रोड पर दो बाइकों की आमने सामने भिड़ंत हो गई। हादसे में भूतवड़ निवासी 22 वर्षीय सुरेश गरासिया, 18 वर्षीय धनाराम गरासिया मौरजरा की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं उपचार के दौरान एक अज्ञात युवक की मौत हो गई। वहीं हादसे में घायल हुए लोगों को उपचार के लिए जिला अस्पताल उदयपुर रेफर किया गया है। हादसे की सूचना मिलते ही बेकरिया पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की जांच शुरू की। बूंदी जिले के हिंडोली उपखंड के बसौली थाना क्षेत्र के एक गांव में रिश्तों को शर्मसार करने का मामला सामने आया है। यह मामा ने 14 वर्षीय नाबालिग भांजी के साथ दुष्कर्म किया। पेट दर्द होने पर बूंदी चिकित्सक को दिखाने पर नाबालिग के गर्भवती होने का पता चला। परिजनों ने थाने में इसकी शिकायत दी, जिस पर पुलिस ने मामा के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। पुलिस उपाधीक्षक सज्जन सिंह ने बताया कि थाना क्षेत्र के एक गांव में 14 वर्षीय नाबालिग अपने मामा के पास एक वर्ष से रह रही थी। इस दौरान मामा ने घर पर अकेला देखकर भांजी के साथ दुष्कर्म किया, साथ ही किसी को इस बारे में नहीं बताने के लिए धमकाया। थाना प्रभारी घनश्याम चौधरी ने बताया कि पीड़िता का मेडिकल करवाया गया है। पीड़िता के बयान लेकर आरोपी मामा के खिलाफ पोक्सो एक्ट में मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। भरतपुर जिले के जयचोली गांव में जाट समाज का महापड़ाव बत्तीसवें दिन भी जारी रहा। नेम सिंह फौजदार ने बताया कि 21 फरवरी को जयचोली में महापड़ाव स्थल पर एक महापंचायत की जाएगी। इसमें समाज आगे की रूपरेखा को तय करेगा, क्योंकि समाज पिछले 32 दिन से नोटिफिकेशन जारी करने का इंतजार कर रहा है। जल्द सरकार नोटिफिकेशन जारी करे, नहीं तो जिले भर में पोस्टर लगाए जाएंगे। इस पर लिखा होगा, आरक्षण नहीं तो वोट नहीं, भाजपा से वैर नहीं, आरक्षण नहीं तो खैर नहीं। आरक्षण संघर्ष समिति के संयोजक नेम सिंह फौजदार ने बताया कि सरकार ने सकारात्मक रुख अपनाया। 6 फरवरी को वार्ता हुई, वार्ता हमारे पक्ष में हुई। इसके बाद पटरी जाम को स्थगित किया गया। 13 फरवरी को सरकार ने ओबीसी आयोग के सामने गंभीरता से हमारा पक्ष रखा। 21 फरवरी को जयचोली के महापड़ाव स्थल पर एक महापंचायत की जाएगी। इस तरीके से हमने रेल पटरी को जाम करने का फैसला लिया था। अब 21 फरवरी को समाज क्या निर्णय लेगा, वह अंतिम निर्णय होगा।
जो लोग कांग्रेस छोड़कर जा रहे हैं वो बड़े व्यापारी हैं या फिर उनकी मजबूरी है कि वो ईडी सीबीआई से डरकर भाग रहे हैं। अगर ऐसा नहीं है तो फिर वो अपने बच्चों को पार्टी में एडजस्ट करते हुए लोकसभा और राज्यसभा की सीट के लिए भाग रहे हैं। लेकिन जो किसान परिवार का नौजवान साथी है वो एनएसयूआई के साथ आ रहा है। ये बातें जयपुर पहुंचे एनएसयूआई के राष्ट्रीय अध्यक्ष वरुण चौधरी ने राजस्थान यूनिवर्सिटी के पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष निर्मल चौधरी को एनएसयूआई की सदस्यता ग्रहण कराने के बाद कही। साथ ही उन्होंने बताया कि अब राहुल गांधी की न्याय यात्रा के साथ 2019 से 2022 के बीच सेना में चयनित हुए डेढ़ लाख युवाओं को नियुक्ति दिलाने की मांग और अग्निपथ योजना को बंद कराने को लेकर जय जवान अन्याय के विरुद्ध न्याय का युद्ध कैंपेन चलाया जा रहा है। एनएसयूआई ने केंद्र की मोदी सरकार पर सेना को कमजोर करने का आरोप लगाते हुए अग्निपथ योजना को बंद करने के खिलाफ आवाज बुलंद की है। दौसा जिले से गुजर रहे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे पर एक कार दुर्घटनाग्रस्त हो गई। हादसे में कार सवार एक दंपति की मौत हो गई, जबकि दंपति का बेटा पुत्रवधु गंभीर रूप से घायल हो गए। सदर थाना प्रभारी गौरव प्रधान ने बताया कि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे पर हादसे की सूचना मिली थी। मौके पर पहुंचे तो पता चला कि एक कार अनियंत्रित होकर एक्सप्रेस वे पर पलटी खा गई। हादसे के दौरान कार 22 वर्षीय नमन चला रहा था। वही कार में नमन की पत्नी 19 वर्षीय कशक, इक्यावन वर्षीय पिता सुनील और 42 वर्षीय मां अनुराधा सवार थे, जो कोटा रामगंज से लौटकर दिल्ली जा रहे थे। हादसे के दौरान कार चालक के पिता सुनील और मां अनुराधा निवासी सोनिया विहार दिल्ली की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं नमन और उनकी पत्नी कशक गंभीर रूप से घायल हो गए। उन्हें प्राथमिक उपचार के बाद जयपुर रेफर कर दिया है। चूरू जिले में एक सरकारी अध्यापक ने बड़ा कांड कर दिया, जिससे पूरा प्रशासनिक महकमा ही सकते में आ गया। उसके खिलाफ जयपुर के आतंकवादी निरोधक दस्ते के एएसपी मनीष कुमार शर्मा को कोतवाली थाने में मुकदमा दर्ज करवाना पड़ा। कोतवाल अरविंद भारद्वाज ने बताया कि राकेश सरावग ने अपने WhatsApp डीपी पर मुख्य सचिव राजस्थान सरकार सुधांश पंत की डीपी लगाकर राजकीय अधिकारी को कॉल करके उनको प्रभावित किया। उसने WhatsApp डीपी अशोक स्तब्ध के साथ अपने आप को मुख्य सचिव राजस्थान सरकार प्रदर्शित कर सरकारी कर्मचारी व आम लोगों की प्रभावित कर धोखाधड़ी की। पूरे मामले को पुलिस प्रशासन के द्वारा सीक्रेट रखा गया। जब आरोपी सरकारी टीचर को कोर्ट में पेश किया गया तो मामले का खुलासा हो पाया। दरअसल चूरू के गांव बुंटिया हाल गांधी कॉलोनी निवासी सरकारी टीचर राकेश सरावग ने चूरू नगर परिषद में जमीन का पट्टा बनवाने के लिए अधिकारियों को प्रभावित करने का प्रयास करते हुए खुद को राजस्थान सरकार का मुख्य सचिव सुधांशु पंत बना डाला। बीकानेर जिले में धोखाधड़ी से दुकान के नाम से लाखों रुपए लेने का मामला सामने आया है। गंगा शहर थाने में शीतला गेट के अंदर रहने वाले अनुराग सुराणा ने गंगा शहर के रहने वाले प्रदीप कुमार भदानी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। घटना भदानी पंचायत भवन गोपेश्वर बस्ती में 14 जुलाई 2023 से 16 जुलाई 2023 के बीच की है। प्रार्थी ने बताया कि आरोपी ने यह जानते हुए कि ऐसी कोई दुकान ट्रस्ट द्वारा किराएनामे में दर्शाए गए मौके पर न तो निर्मित की गई और न ही निर्मित होनी है, फिर भी जानबूझकर बेईमानीपूर्ण फर्जी दस्तावेज किराएनामे करते हुए धोखाधड़ी की। प्रार्थी ने बताया कि आरोपी ने उससे चार लाख अस्सी हजार रुपये लेकर फर्जी रसीद दी और अब वापस मांगने पर इनकार कर रही हैं। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।